आज की वीडियो स्नेक आइलेंड पे है सापों से भरा वो आइलेंड जहां जाने वाले जिन्दा वापस नहीं आते तो चलिए बेन टाइम वेश्ट के वीडियो को स्टार्ट करते है हमारे आसपस कई ऐसी जगाएं मौजूद हैं जो रुमांच रहसे और अजुबों से भरी हुई है कई जगा ऐसी है जहां प्रकर्टी की खुपसूर्ती देखने को मिलती है तो वहीं कई जगा ऐसी भी है जो जोखिम से भरी हुई है क्या आपने कभी ऐसी जगाओं के बारे में सुना है जहां इंसानों का नहीं, बलकि सांपों का राज चलता है अगर नहीं, तो आज हम आपको ऐसी ही जगह के बारे में बताने जा रहे हैं जहां जाना खत्रों से खाली नहीं है इस जगह पर इतने साप रहते हैं, कि अगर कोई इंसान वहां गलती से भी चला जाए तो उसके जिंदा वापस आने की उमीद नहीं की जा सकती है दरसल ये खतरनाक जगह ब्राजील में है जिसे स्नेक आइलेंड के नाम से जाना जाता है इस आइलेंड का वास्तविक नाम है इलाहाद दाक्युमीडा है वैसे दूर से देखने में ये आइलेंड काफी खुबसूरत लगता है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिये के सबसे खतरनाक साप इसी आइलेंड पर पाया जाते हैं इस नेक आइलेंड पे वाइपर पजाती के भी साप मिलते हैं इस परजाती के सापों के पास उड़ने की भी छमता होती है कहते हैं कि इन सापों का जार इतना खतरनाक होता है कि इनसान का मास तक गला देता है इस आईलेंड पर अलग-अलग परजाती की 4000 से भी ज़ादा साप है ब्राजील नेवी ने आम इंसानों का इस जगह पर जाना प्रबंदित कर रखा है इस आइलेंड पर केबल साम से जुड़े विसे सज्जे को ही सोथ के लिए जाने की अनुमती है हाला कि वो भी केबल टटी और लाकों में ही सोथ करके लौट आते हैं आइलेंड के ज़्यादा अंदर जाने की हिमत उनकी भी नहीं होती हाला कि चोरी छुपे कुछ सिकारी भी इस आइलेंड पर जाकर अवैद रूप से सापों को पकड़ते हैं और उन्हें बेच देते हैं यहां मिलने वाले गोड़ लाइसन वाइपर की कीमत अंतराष्ट बजारे में 18 लाग रूपाय है